लेकिन fakhar zaman ने जिस तरह बैटिंग करनी शुरू की, और fakhar zaman की बैटिंग आपको नाइंटीज़ की बैटिंग की तरह दिखी होगी, जैसे सईद अनवर खेलते थे। मुझे तो fakhar zaman को खेलते देख ऐसा लग रहा था कि सईद अनवर ही बैटिंग कर रहे हैं, सईद अनवर ही बैटिंग कर रहे हैं। बाबर थोड़ा स्लो थे टू बिगिन विद, लेकिन एक इंटेलिजेंट नॉक थी, वो कप्तान की जिम्मेदारी वाली पारी थी। वो जानते थे कि अगर fakhar zaman छक्के मार रहा है तो मुझे छक्के मार के कुछ नहीं मिलना है, मुझे सिर्फ स्ट्राइक रोटेट करनी है, भले ही मैं चार गेंदे एक्स्ट्रा खेल लूं, क्योंकि शायद वो कॉन्फिडेंस उनको था कि फखर खेलते जाएंगे। और, अ, fakhar zaman और बाबर को सिर्फ आके दोबारा से, अ, आठ दस गेंदों में अपने आप को अप्लाई करना था। बट वो एक बात समझ गए थे कि ये मैच इकतालीस ओवर नहीं जाएगा। तो भाई पाकिस्तान ने क्रिकेट अच्छी खेली, खासतौर से fakhar zaman ने, और शायद इस तरह की दो इनिंगें जो उन्होंने खेली हैं वो टीम में वो जोश भी भर दी है, वो ऊर्जा भी आ गई है। बॉलिंग उनकी अभी भी जो है वो मतलब बहुत माठी है, बहुत, अ, कमजोर है। आज जो पिटाइयां हुई हैं, भले वो हारिस राउफ की हों, शाहीन अफरीदी की हों, किसी की भी हों, लेकिन fakhar zaman ने आके उनकी बैटिंग को वो चार चांद लगा दिए हैं। कभी-कभी क्या होता है ना, जब आप मैच जीतते हैं बड़ा तो बॉलिंग भी सुधर जाती है।
भारतीय तजर्बाकार स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट vikrant gupta ने fakhar zaman की तारीफों के पुल बांध दिए। vikrant gupta का कहना था कि आज के मैच में fakhar zaman सईद अनवर की तरह दिखाई दे रहे थे, जैसे किसी ज़माने में पाकिस्तान टीम में सईद अनवर खेला करते थे। आज fakhar zaman ने बिल्कुल सईद अनवर की याद ताज़ा कर दी। fakhar zaman की तारीफ करते हुए उन्होंने मजीद कहा कि अगर babarazam की जगह मैं पाकिस्तान टीम का कैप्टन होता तो पिछले जो मैच पाकिस्तान fakhar zaman को बाहर बिठाकर खेल चुका है, मैं ऐसा कभी ना करता। भले fakhar zaman चोटेड थे, फिर भी पाकिस्तान को चाहिए था कि वो fakhar zaman से बैटिंग ज़रूर करवाते। नाजरीन, आपको बताते चलें कि पाकिस्तान ने आज का मैच इक्कीस रन से जीत लिया, जो कि fakhar zaman की तूफानी इनिंग की बदौलत मुमकिन हो सका। fakhar zaman ने ग्यारह छक्कों और आठ चौकों की मदद से एक सौ छब्बीस रन स्कोर किए और वो नॉट आउट रहे।